किया इन्होंने दोहरा शतक।
बांग्लादेश कप्तान लिटन दास ने ishan kishan को लेकर और उनके बल्लेबाजी को लेकर किया बड़ा खुलासा। और वहीं 126 गेंदों में ishan kishan ने धोया बांग्लादेश को 200 रन। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं हरिराम। आज हम आपको बताएंगे कि वनडे मैच 3 होने के साथ साथ 2 मैच बांग्लादेश अपने नाम किए थे और तीसरा मैच इंडिया और बांग्लादेश के साथ हो रहा था। वहीं पे जब ishan kishan मैदान में और Virat Kohli जब मैदान में आए और दोनों एक साथ खेलने लग गए तो बांग्लादेश को पत्ता साफ करना स्टार्ट कर दिया। वहीं पे हम बात करें तो ishan kishan जिस हिसाब से मैदान पर खेल रहे थे, बांग्लादेश को पत्ता साफ हो रहा था और ये चीज़ अनुभव दिला रहा था बांग्लादेश को कि अब हम जो है इस पारी को नहीं, इस मैच को जीत कर रहेंगे। इसके कारण बाद में ये आई कि जैसे ही लिटन दास ने इस चीज़ को अनुभव नहीं किया कि 2 मैच जीता हूं मगर एक मैच में जो खेल रहा हूं वो इंडिया का ही होगा और ये मैच अपने नाम करेंगे। ishan kishan की अगर हम बात करें तो 126 गेंद में दुनिया के नंबर 1 बैट्समैन बन गए कि सबसे ज़्यादा तेज़ गति को रन बनाने वाले बैट्समैन rohit sharma, सचिन तेंदुलकर, Virat Kohli को भी पीछे छोड़ दिया ishan kishan ने। और एक ऐसा बैट्समैन जो दुनिया में अपने नाम कमा लिया और ये बांग्लादेश को भी सिखा दिया कि किस तरीके से बल्लेबाजी होता है। 126 गेंद में 200 रन और हम आपको बता दें 131 गेंद खेला और 210 रन की पारी जो है ishan kishan ने खेला। और इस मैच को लेकर अगर बात करें तो इस मैच में जिस तरीके से छक्के और चौके ishan kishan लगा रहा था, वहीं दूसरी तरफ Virat Kohli भी बहुत ही खतरनाक खेल रहे थे। बांग्लादेश के कप्तान लिटन दास के हिसाब से तो उन्होंने कहा कि Virat Kohli के साथ साथ अच्छी बैटिंग और उनके साथ बहुत ज़्यादा तूफानी में खेला वो ishan kishan. और ishan kishan को वो इस तरीके से देख समझ गया कि क्या खेलता है, इंडिया का भी कोई ऐसा प्लेयर है जो इस मैच को ऐसे उठा कर ले जाएगा। और लक्ष्य में 409 रन बनाए और 410 रनों की पारी दिया बांग्लादेश को। वहीं पे बांग्लादेश बहुत ही कम रन बनाए और इसके कारण इंडिया जो 227 रनों से अपनी जीत हासिल किया और जीत हासिल करने के साथ साथ ishan kishan दुनिया का सबसे तेज गति रन बनाने वाले बैट्समैन भी बन गए और इंडिया का सबसे खतरनाक बैट्समैन। हम आपको बताएं कि ishan kishan जो है Virat Kohli, rohit sharma और सचिन तेंदुलकर का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है, जिस हिसाब से बांग्लादेश के साथ उन्होंने मैच खेला है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।